चलिए सर। सर टेन ईयर बाकी सब्जेक्ट, हाँ जी टेन ईयर लगभग लगभग सभी सब्जेक्ट के आ गए। मैं लिस्ट दे दूंगा किस किस के आ गए हैं, बस मुझे संडे तक का आ, होल्ड करें बस इसको ना। सर हमारा टॉपिक है आज का material, ठीक है, और ये हमारी किताब के अंदर चैप्टर नंबर दो देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। इसमें से हमेशा हमेशा क्वेश्चन पूछा ही जाता है हमारे एग्जाम में, ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं गया जब इस चैप्टर में से हमारा ना पूछा जाए। और ये यूनिट नंबर टू भी है एक तरीके से। यूनिट नंबर वन में सिर्फ कॉस्ट शीट था और ये यूनिट नंबर टू का भी पार्ट माना जाता है। तो हम देखते हैं सर हम इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ेंगे, क्या नहीं पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम बहुत सिंपल सा चैप्टर है, दैट इज material. सर इस चैप्टर के अंदर material में दो पार्ट में बेसिकली ये चैप्टर डिवाइडेड है। अगर हम न्यूमेरिकल की बात करें, हालांकि ये चैप्टर तो थ्योरी भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस चैप्टर में। सर एक तो है हमारा level of inventory, inventory, level of inventory, एक है हमारा स्टोर लेजर। स्टोर लेजर आपने पहले कभी ना कभी पढ़ा हुआ है, थोड़ा सा जब आएंगे तो बात करेंगे। लेवल ऑफ इन्वेंट्री के अंदर हमें क्या-क्या पढ़ना होगा वो देख लेते हैं। सर लेवल ऑफ इन्वेंट्री में हमें कुछ ये फॉर्मूले बेस्ड होता है बेसिकली। एक तो हमें जो कि आपने पढ़ा था इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, तो ये एक EOQ मिलेगा आपको पढ़ने को, लेकिन वहां पे थोड़े से सवाल थे फाइनेंशियल मैनेजमेंट में, अगर आपने पढ़ा हो तो पढ़ा होगा इसे। इसके बाद इसके अंदर मिलेगा आपको रीऑर्डर लेवल, जिसको हम बोलेंगे आर ओ एल। और EOQ का ना एक और नाम है, मैं लिख देता हूं, EOQ का एक और नाम है रीऑर्डर क्वांटिटी, इसका एक और नाम है इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी का एक और नाम है जिसको हम आर ओ एल बोलेंगे, आर ओ क्यू सॉरी। इसके बाद हमें पढ़ना पड़ेगा एक मिनिमम लेवल, मिनिमम लेवल। इसके बाद एक पढ़ना पड़ेगा हमें मैक्सिमम लेवल। इसके बाद पढ़ना पड़ेगा एक मिनिमम लेवल, मैक्सिमम लेवल, फिर एवरेज लेवल। सर ये क्या चीज़ें हैं, हम धीरे-धीरे सभी बातों को देखेंगे और देख के डिस्कस करके हम आगे करते भी जाएंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं देखेंगे इन बातों को। अब sir EOQ, reorder quantity, reorder level, minimum level, maximum level, ये सारे के सारे हमें एक एक करके सीखेंगे। तो पहले हम ये वाला पोर्शन सारा कवर करेंगे, फिर दूसरे वाला पोर्शन। पूरे चैप्टर में इन चीज़ों को जब हम सभी चीज़ को कंप्लीट कर लेंगे, चैप्टर खत्म हो जाएगा। आ जाते हैं सर material का मतलब क्या होता है। अब देखिए जैसे material है सर, material बेसिकली यहाँ पे चाहे आपका material यहाँ पे हो रॉ material, चाहे आपका यहाँ पे फिनिश गुड्स हो, चाहे यहाँ पे डब्ल्यू आई पी हो, कोई भी material हो सकता है। जनरली स्टॉक को देखभाल करना, स्टॉक का टेक केयर करना नॉट अ इजी टास्क, ये बहुत आसान काम नहीं है। क्योंकि जो स्टॉक होता है, इस स्टॉक के ऊपर एक डेट भी गिवन होता है, इस स्टॉक के ऊपर एक डेट भी गिवन होता है जिसको हम कहते हैं एक्सपायरी डेट, है ना, एक हम कहते हैं एक्सपायरी डेट। अब मान लो कोई पर्सन ऐसा है जो कि आ, ऐसे प्रोडक्ट को बेचता है जो कि बहुत जल्दी खराब हो जाता है। जैसे मान लेते हैं मिल्क की बात कर लेते हैं। अब मैंने अगर बहुत ज़रूरत से ज़्यादा स्टॉक मंगा लिया मिल्क का, उतने की सेल है नहीं, तो उसमें मेरा बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। सेम मेडिसिन वगैरह वो रेगुलर बेसिस पे नहीं बिकती, उसके ऊपर एक्सपायरी डेट के बाद क्या हो जाता है, वो बेकार हो जाता है। तो हमें अपने स्टॉक को, और दूसरा ये तो है स्टॉक को लाने में जो हमारा स्टॉक के अंदर जो पैसा फंस रहा है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। स्टॉक के अंदर जो पैसा फंसता है वो तो है ही है, साथ के साथ हमारे स्टॉक को रखने में, जब हम स्टॉक को रखते हैं अपने पास तो उसके अंदर भी खर्चा आता है और स्टॉक को लाने में भी खर्चा आता है। बहुत बड़ी एक दुविधा और बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम होती है जब भी हम कुछ लेने के लिए जाते हैं, आप मार्केटिंग करने जाते हो ना, तो अगर वहाँ पे दिखेगा आपको कि सौ रुपए का आपका एक प्रोडक्ट है, सौ रुपए का आपका एक प्रोडक्ट है, और वहाँ पे दिखे आपको डेढ़ सौ रुपए का दो प्रोडक्ट है, ठीक है, डेढ़ सौ रुपए का आपका दो है, तो कहीं ना कहीं आप इस ऑप्शन को ज़्यादा चूज कर लोगे। अगर आपका यूज हो रहा है रेगुलर प्रोडक्ट तो, तो आप सोचोगे यार एक ले रहे हैं, एक काम करते हैं आज नहीं तो कल यूज होगा ही, दो भी ले लेते हैं। लेकिन आप ये बात भूल गए कि वो दो प्रोडक्ट आपको घर पे रखने पड़ेंगे, आपके घर पे जगह ही एक प्रोडक्ट को रखने का है, तो जो आपने दूसरा लिया उसके लिए अलग से इंतजाम करना पड़ेगा, इसके लिए आपको रेंट देना पड़ेगा, किराया देना पड़ेगा। तो अल्टीमेटली आपने पचास रुपए यहाँ तो बचा लिए, लेकिन अगर आपने मान लो साठ रुपए का किराया दे दिया कहीं पे, तो वो समझदारी वाली बात नहीं हुई। यानी जब आप सामान को लेके आओगे और जब सामान को आप यूज़ करोगे तो ऐसे सिचुएशन में करना क्या है कि जो सामान हमारे पास आ रहा है और उसको रखने का भी खर्चा हमें ध्यान में रखना चाहिए, और जो सामान है उसको हमें आ, रखने के साथ साथ लाने का कॉस्ट भी ध्यान रखना चाहिए। हम दो चीज़ें जब सामान खरीदते हैं तो दो पॉइंट हमेशा दिमाग में रहता है कि यार एक सस्ता सामान मिल जाए तो ले आए, दूसरा अगर आपका घर से ज़्यादा डिस्टेंस पे होगा अगर सामान लेने के लिए, तो आप कोशिश करोगे कि आप इकट्ठा माल लेके आओ। और क्यों कोशिश ऐसा करोगे इकट्ठा माल लेके आओ, क्योंकि आप बार बार जब जाओगे और आओगे तो आपका क्या होगा, किराया लगेगा। तो कई बार हम क्या करते हैं, किराए को बचाने के चक्कर में इकट्ठा माल लिए आते हैं, तो मेरा यहाँ पे भैया रखने का खर्चा बढ़ गया। और कई बार रखने का खर्चा बचाने के चक्कर में हम बहुत बार फ्रिक्वेंटली आना जाना कर लेते हैं, जब जरूरत होगा तब लेंगे, तो उस केस के अंदर हमारा आने जाने का किराया बढ़ गया। तो इसका सॉल्यूशन निकाला गया material के अंदर कि आप एक ऐसा लेवल कितना यूनिट खरीद के लाएँ। तो अभी मैं जो सीखेंगे हमें ये सिखाएगा ये कि कितना यूनिट हमें खरीदना चाहिए, कितना पार्ट हमें खरीदना चाहिए ये सिखाएगा। और कितना पार्ट खरीदना चाहिए वो कौन सिखाता है सर, दैट इज सिखाता है आपका इकोनॉमिक, यानी ऑर्डर क्वांटिटी, जिसको हम क्या बोलते हैं सर, EOQ के नाम से बोलते हैं। सर ये इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी क्या है? ये थ्योरी यही कहता है कि आपका वो लेवल, ये थ्योरी कहता है वो लेवल जब आपका लाने का खर्चा, लाने का खर्चा दैट इज, इसको हम बोलते हैं ऑर्डरिंग कॉस्ट। ऑर्डरिंग कॉस्ट, जैसे आपको मैंने बोला भैया बुक ले आओ, आपने बोला सर यहाँ नहीं बुक मिल रही, मैंने कहा एक काम करो आप, आप चले जाओ आ, du चले जाओ, वहाँ पे बुक्स पे मिल जाएगी, या कोई स्पेसिफिक बुक सेलर का नाम बता दिया, या मैंने कहा न्यू सड़क चले जाओ, नई सड़क, या फिर आपका जहाँ पे सारे बुक के होलसेलर बैठे हुए होते हैं वहाँ चले जाओ, तो वहाँ पे आपको बुक को लाने का खर्चा पड़ेगा आपको। तो अगर मान लेते हैं आपको मैंने बोला कि भैया चांदनी चौक में बुक की दुकान है, वहाँ सारी बुक मिल जाएगी, आप जाके ले आओ, तो आप कोशिश करोगे यार चांदनी चौक जाऊँगा आऊँगा दो सौ रुपये का खर्चा आएगा, तो एक ही साथ सारे सब्जेक्ट के बुक ले आऊँ। और वही बुक मैं बोलूँ कि यार साथ वाले दुकान से ले लो मिल जाएगा, वो मंगवा लिया, तो आप एक एक करके लेके आओगे, क्योंकि बोलोगे जाने आने का खर्चा लग नहीं रहा तो एक एक करके ले आते हैं। तो लाने का खर्चा और रखने का खर्चा, रखने का खर्चा, रखने का खर्चा, सर रखने के खर्चे को पता है थोड़ा सा अकाउंटिंग वर्ड का नाम दे देते हैं, कैरिंग कॉस्ट। जब हमारा रखने का खर्चा और लाने का खर्चा यानी कैरिंग, कैरिंग कॉस्ट और ऑर्डरिंग कॉस्ट जब एक बराबर होता है, बराबर होता है, तो बोलते हैं वो संतुलन, वो लेवल है, वो, वो पॉइंट है जहां पे हम इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी कर रहे हैं। यानी अगर मैं ग्राफ के पॉइंट ऑफ व्यू से समझाऊं आपको थोड़ा सा, तो अगर मान लेते हैं कि हमारा ऑर्डरिंग कॉस्ट ये है और मान लेते हैं हमारा कैरिंग कॉस्ट ये है, तो जिस पॉइंट लेवल पे दोनों बराबर हो रहे हैं वो हमारा क्या माना जाएगा सर, EOQ। ठीक है ना। इसमें एक दो आपको बुक में ग्राफ भी मिलेंगे तो वो मैं समझा दूंगा। तो सर इसका मुझे ये बातें पता चल गया। अब इसको यानी अब मैं थोड़ा सा शॉर्ट में लिखूं तो सर EOQ क्या होता है, ऑर्डर क्वांटिटी होता क्या है, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी क्या होता है, इसको मैं O से डिनोट कर देता हूं और इसको कैरिंग को मैं C से डिनोट कर देता हूं। यानी जहां पे O is equal to C होगा उसे क्या बोलेंगे हम, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। तो अब ये पता चलना पड़ेगा कि पता करना पड़ेगा sir what is the O, ordering cost क्या होता है। अब मुझे बताओ कि आप जो है मुझे आप बताना सिंपल से पॉइंट से, आप ना एक बार में 100 यूनिट लाते हो, एक बार में कितने यूनिट खरीदते हो? 100 यूनिट आप वन टाइम में परचेज कर लेते हो। यानी आपके जो स्कूटी है, बाइक है, ट्रक है, गाड़ी है, उसके अंदर 100 यूनिट रखने की जगह आप जाते हो ले आते हो। और साल में आपको मान लो 1200 यूनिट की जरूरत है, यूनिट की नीड है आपको कब सर? ये पूरे एनुअल में जरूरत है आपको, पूरे साल में आपको कितने यूनिट की जरूरत है? 1200। और एक बार में जब आप जाओगे, एक बार में जब जाओगे तो एक बार का खर्चा आपका 20 रुपए लगना है। तो मैं ज-, ये जानना चाहता हूं आपसे कि आप मुझे बताइए कि पूरे साल में आप सबसे पहले तो ये बताइए कि कितनी बार आप दुकान पे सामान खरीदने जाओगे, पहले तो ये बता दो दुकान पर कितनी बार सामान खरीदने जाओगे पूरे साल में? आपको पूरे साल में कितने यूनिट की जरूरत है और एक बार में कितने यूनिट खरीद सकते हो? और ये क्या है हमारा एक तरीके से एनुअल, और ये क्या है आपका ऑर्डर, ठीक है, ये क्या है ऑर्डर। तो आप सिंपली कहोगे सर जो मेरा हर कितनी बार आना जाना होगा तो मैं दुकान के अंदर 12 टाइम 12 बार आऊँगा जाऊँगा। सर कैसे? हमने क्या करा, ए को यानी एनुअल डिमांड को किससे डिवाइड कर दिया, पर ऑर्डर से यानी ओ से। ए को मैंने किससे डिवाइड कर दिया, ओ से, मतलब ऑर्डरिंग कॉस्ट ना कह के मैंने पर ऑर्डर कह दिया आपको यहाँ, समझ रहे हो। अब मैं अगर पूछूँ आप बताओ एक बार में जाने का खर्चा 20 है तो आप फटाफट से बता सकते हो सर 12 बार पूरे साल में जाएँगे तो 20 इंटू में 12, 240 रुपये तो हमारा सिर्फ किराया लग जाना है इस बारह हजार, बारह सौ यूनिट को खरीदने में। तो कहीं ना कहीं कॉस्टिंग जब आप करोगे तो आप कोशिश करोगे यार 240 की जगह किराए को कम किया जाए। तो किराए को कम करने का एक ही तरीका है, आपको क्या करना होगा, कम से कम बार आप दुकान से सामान खरीदने जाओ। यानी जो 100 यूनिट आप खरीद के ला रहे हो उसको कोशिश करो कि आप 150 यूनिट खरीद के लाओ। तो अगर 150 यूनिट खरीद के लाओगे तो आप जो है फ्रिक्वेंटली आपका आना जाना क्या होगा, कम हो जाएगा, क्योंकि 150 से आप जब डिवाइड करोगे यहाँ पे 150 यूनिट तो कम आएगा। तो सबसे पहले तो ये देखो ये क्या है हमारा सर, ये हमारा है ऑर्डरिंग कॉस्ट को इस तरीके से डिफाइन किया गया है कि एनुअल डिमांड डिवाइडेड बाय ऑर्डरिंग कॉस्ट कह लो या ऑर्डर कह लो, एक ऑर्डर कह लो, ओ से डिनोट कर दिया इसको। यानी सर इसका मतलब, सर इसका फॉर्मूला कहने का मतलब है अगर ओ निकालना चाहते हो तो आप करोगे ए डिवाइडेड बाय ओ, तब ओ निकलेगा। मैंने कहा हाँ। अब सर कैरिंग कॉस्ट क्या होता है? रखने का खर्चा। रखने का जो खर्चा होता है ना वो जनरली देखा जाता है कि वो चेंज हो जाता है हमेशा रखने का खर्चा। सर चेंज हो जाता है मतलब क्या? अब मान लो कि मैंने रेंट पे मैंने ये गोडाउन ले रखे हैं और गोडाउन कुछ आजकल तो आपने सुना होगा क्लाउड किचन, ये बहुत सारी चीज ना, अब होटल में भी जैसे जाते हैं ना रहने के लिए, तो आजकल तो ये फैसिलिटी भी है, दो घंटे रुकोगे तो दो घंटे का किराया, पूरे टाइम रुकोगे तो पूरे टाइम का किराया, आवरली बेसिस पे भी होने लग गया। मान लो मैंने आ, मैंने क्या कर रखा है, मैंने सामान लेके आया और एक का किराया पता है कितना है, मान लो पाँच पचास रुपए किराया है, मैं बहुत सिंपल एग्जांपल ले रहा हूँ, पचास रुपए किराया है, तो इसका भी किराया कितना होगा? पचास पचास, यानी जितने भी मुझे यहाँ पे चाहिए होंगे गोडाउन, उन सभी गोडाउन का मेरा किराया कितना होने वाला है सर? पचास पचास रुपए। अब मैंने क्या करा, पहले स्टार्टिंग में मैं यूनिट लेके आया, सौ यूनिट एक गोडाउन में आएगा, तो मैं इकट्ठे माल लाके मैंने गोडाउन में रख दिए भैया सब जगह सौ यूनिट। तो पहले बताओ मेरा रखने का खर्चा कितना है, यानी कैरिंग कॉस्ट कितना है, बताओ कैरिंग कॉस्ट कितना होगा? पचास इसके किराए जाएँगे, पचास इसके किराए जाएँगे, पचास इसके किराए जाएँगे, पचास इसके, मेरा कैरिंग कॉस्ट कितना है? दो सौ है। लेकिन इसको रखना थोड़ी है, इसको मैंने बेच दिया उठा के, तो अब मुझे कितने गोडाउन मेरे किराए पे रह गए? जब ये वाला यूनिट मैं बेच ही चुका हूं तो मेरे गोडाउन किराए पे कितने रह गए? तीन रह गए गोडाउन किराए पे। तो अब जो मेरा किराया हो जाएगा कितना हो जाएगा? अगर मैंने ये यूनिट भी बेच दिया तो मेरे दो गोडाउन है, तो ये कितना हो जाएगा? सौ। तो इसका मतलब जो रखने का खर्चा होता है वो फ्लक्चुएट होता रहता है हमेशा। जितना सामान बिकता जाएगा किराया कम होता जाएगा, जितना इकट्ठा सामान लाएँगे बढ़ता जाएगा। तो जब कोई चीज फ्लक्चुएट होता है तो उसको हम हमेशा एवरेज से करते हैं, उसको हम हमेशा एवरेज कर देते हैं। जैसे एक दिन मैंने कमाया सौ रुपए, फिर एक दिन कमाया मैंने डेढ़ सौ रुपए, तो मेरे से कोई तनख्वाह पूछेगा तो मैं इसको एवरेज बताऊँगा, सौ प्लस डेढ़ सौ ढाई सौ, ढाई सौ को मैं दो से डिवाइड कर दूँगा, है ना। तो मैं बोलूँगा भाई मेरा डेली का तो बन गया दिहाड़ी एक तरीके से, जो भी ढाई सौ, एक सौ पच्चीस रुपए मेरा डेली का बन गया। तो सेम ऐसे मेरे से पूछेगा कोई किराया कितना है, तो मैं बोलूँगा भाई कुछ दिनों तक तो, थोड़ी कुछ देर तक तो मेरा किराया था, मतलब दो दिन तो मेरा किराया लगा दो सौ, फिर डेढ़ दिन मेरा लगा, तो वो बताना पॉसिबल नहीं है। तो कैरिंग कॉस्ट को मुझे एवरेज करना होगा, तो कैरिंग कॉस्ट को एवरेज करने के लिए डिवाइड किससे करना होगा? टू से।
कैरिंग कॉस्ट को किससे डिवाइड करना होगा? टू से। तो टू से कह लूँ या फिर मैं बोल सकता हूँ कैरिंग कॉस्ट को मैं वन बाई टू बोल दूँ, बात वही हो गया एवरेज लेने के लिए। तो अगर यहाँ पे मैं कहूँ आपसे भैया ये कैरिंग कॉस्ट जो दिख रहा है ये है आपका सी डिवाइडेड बाई टू है, ये एक तरीके से एवरेज लेंगे हम। समझ में आ रहा है यहाँ तक? क्या लेंगे हम? एवरेज। ये तो हो गया यूनिट। अब हमने बोला कि ऑर्डरिंग कॉस्ट, ऑर्डरिंग क्या बोला? कॉस्ट। कॉस्ट का मतलब अब हर किसी का एक प्राइस होगा ना, आपने तो सिर्फ ये निकाला कि बारह टाइम लगेंगे और प्राइस के लिए इनटू में इनटू में इसको कर देते हैं। एक मिनट पहले यहाँ तक समझ लो फिर मैं इसको इनटू कर दूँगा। यानी ए डिवाइडेड बाय ओ, ठीक है, और एक क्या हो गया हमारा सी डिवाइडेड बाय टू। अब यहाँ पे मैं अगर आपसे टोटल खर्चा पूछता हूँ तो आप क्या बोलोगे सर टोटल खर्चा पता है कैसे निकालेंगे हम? टोटल खर्चा निकालेंगे हम बारह रुपए इंटू में बीस रुपए यानी दो सौ चालीस। तो ये क्या निकला हमारा खर्चा। सर ये क्या है हमारा बीस रुपए हर चक्कर का कैरिंग कॉस्ट है ये। हर चक्कर का क्या है हमारा, कितना कैरिंग कॉस्ट होगा, ठीक है ना। सेम ऐसे रखने का किराया मेरे वाले एग्जांपल में कितना था, पचास। आप सिंपली एक बार को इसको सॉल्व करते हैं। देखो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो क्या होगा सर, इसको सॉल्व करेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई करो, इक्वल है तो क्रॉस मल्टीप्लाई टू ए और इज इक्वल टू क्या हो जाएगा ओ इंटू में, ठीक है। यानी मैं एक पल को पहले ये देखो यहां तक कोई दिक्कत है, वीडियो पॉज हो गई है, अभी फॉर्मूला सिर्फ एक्सप्लेन कर रहे हैं, एक बार देख लो, हर किसी बच्चे का बता दो कितने बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम आ रही है, मेरे पास तो क्लियर दिख रही है। सर एवरेज में दो ही क्यों होगा? एवरेज जनरली हम दो से ही मानते हैं, वैसे तो तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, लेकिन हम जब कभी स्टॉक का एवरेज निकालते हैं ना तो opening stock plus closing stock divided by two ही करते हैं। आपने रेशो के फॉर्मूले में बहुत पढ़ा होगा ट्वेल्थ क्लास में, एवरेज स्टॉक, एवरेज डेटर।
आफरीन हो रही है, बता दीजिए एक बार अगर वीडियो पॉज हो रही है या रुक रही है तो मैं रिफ्रेश करूं फिर इसको, नहीं तो मैं फिर आगे बढ़ता जाऊंगा, फिर पता चले कि कुछ बच्चों को थोड़ी सी दिक्कत हो गई।
कोविड जैसी कोविड जैसी
क्लियर है सर, कीवी की क्लियर है, ओके। चलिए अब फॉर्मूले को आप समझिए, मैं क्या समझा रहा हूं कि सर इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी होता है जहां पे ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट क्या हो हमारा इक्वल हो जाए, इसे हम क्या बोलते हैं, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। अब <clears throat> कॉस्ट जो है हमारा, जैसे ये ऑर्डर है और अगर मैं कॉस्ट की बात करूं, आ, अगर मैं फर्दर इसको सॉल्व करूं तो चलिए थोड़ा सा मैं और इसको इसी को बता देते हैं यहाँ पे। यानी ये जो पूरा आपने निकाला है ना, इस पूरे को एक फॉर्मूले में कन्वर्ट करता हूं मैं। कैसे कन्वर्ट किया हमने sir, annual demand divided by कितने ऑर्डर लगेंगे, यूनिट वन टाइम कितनी बार आपने ऑर्डर किया, और इनटू में आपने क्या करा, इसका कीमत कॉस्ट, इसका कीमत, यही किया आपने। यानी आपने पहले तो टोटल कॉस्ट निकाला एनुअल डिमांड से इसको मल्टीप्लाई करके, और फिर ऑर्डरिंग कॉस्ट से आपने पूरा का पूरा ही निकाल लिया, ठीक है। सेम कैरिंग कॉस्ट का देखा जाए तो कैरिंग कॉस्ट का इनटू में यहाँ पे भी सी, पहले इसको सॉल्व करिए, देखिए क्या आ जाएगा ये। अगर मैं सॉल्व करूँ ना इसको, तो मैं इसको
ये बैठे ये बैठे तो वो तो पहले से
डिवाइड सी कर देते हैं, क्योंकि
डिवाइड
<clears throat> चलिए इसको, चलिए मैं इसको एक मिनट के लिए ना मैं फॉर्मूला डायरेक्ट लिख रहा हूँ, इसको एक्सप्लेन करूंगा अभी। जैसे हमारा EOQ का क्या फॉर्मूला होता है सर, EOQ, फिर मैं इसको समझा दूंगा। EOQ is equal to two A O का under root divided by C. अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो हर जगह हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे। अगर मैं फॉर्मूले की बात करूं, EOQ का फॉर्मूला क्या है, टू ए ओ, यानी दो इंटू में ए क्या है हमारा एनुअल डिमांड, ओ क्या है हमारा ऑर्डरिंग कॉस्ट, और सी क्या है हमारा, और इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी निकालना चाहते हो तो ये निकलेगा। और ये अगर आप फॉर्मूले को ध्यान से देखो तो ये क्या होगा, ordering cost is equal to यानी कैरिंग कॉस्ट। हम अगर ऑर्डरिंग कॉस्ट को और इसको मैं अमाउंट लिख देता हूं, मैं इसको अलग से प्रूव कर दूंगा, थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है, मैं इसे अलग से प्रूव कर दूंगा, पहले आप ये फॉर्मूला देख लीजिए, ठीक है। यानी अगर मैं फॉर्मूले के पास चलूं आगे, फॉर्मूले की बात करूं तो फॉर्मूला कहता है सर EOQ क्या होगा, EOQ economic order quantity is equal to two A O का under root divided by C. Sir यहाँ पे ए क्या है, ए है sir annual demand, sir O क्या है ऑर्डरिंग कॉस्ट, सी क्या है सर कैरिंग कॉस्ट। चलिए जो ये फॉर्मूला है इसको प्रूव भी कर लेते हैं। एक क्वेश्चन आपके सामने है, इसी क्वेश्चन से हमारा ये प्रूफ हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन में क्या कहता है कि G limited produce a product, monthly demand 4000 unit, monthly demand 4000 unit है, 4000 unit. The product require complex X which purchase at 20, और प्रोडक्ट को कंपोनेंट एक्स चाहिए जिसको वो खरीदेगा 20 रुपए में, यानी आपका रुपीस बताएं पर यूनिट कॉस्ट बता रहा है ये।
कहता है every finish product unit component required the ordering cost 120, यानी ओ बता दिया इसने कि भैया होगा 120 रुपए। होल्डिंग कॉस्ट यानी कैरिंग, होल्डिंग मतलब रखने का खर्चा, कैरिंग कॉस्ट कहता है 10%, तो हमेशा याद रखना इस प्राइस का 10% होगा, यानी 20 इंटू में 10 बटे में 100, तो यानी सर कैरिंग कॉस्ट कितना है, 2 है, ठीक है। You are required to calculate economic order quantity, minimum size वगैरह कुछ नहीं करेंगे, फिर सिर्फ एक सीखेंगे इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। तो फॉर्मूला क्या बताया, E O Q is equal to two A O divided by, पहले मैं फॉर्मूले से एक इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी निकाल लेता हूं, तो sir two into annual demand कितना हो जाएगा, ये मंथली है तो 12 से हो जाएगा इंटू ये, तो कितने हो जाएंगे 48,000 रुपीज से मल्टीप्लाई नहीं करना, इंटू में क्या हो जाएगा ऑर्डरिंग कॉस्ट, ऑर्डरिंग कॉस्ट कितनी है इसकी, ऑर्डरिंग कॉस्ट क्या था 120 डिवाइडेड बाय कैरिंग, कैरिंग कितना है हमारा 2 रुपए, इन सभी को अंडर रूट करेंगे तो ये आ गया 2400। इसको सॉल्व करिएगा तो आपको रिजल्ट मिला कितने, तो अगर हम 2400 यूनिट खरीदते हैं ना एक बार में, तो हमारा मतलब कि ये वो यूनिट माना जाएगा जिसमें हम नुकसान फायदा ज़्यादा नहीं होगा। यानी सर 2400 यूनिट क्या निकला है इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, तो इसका मतलब सर इस जगह पे तो हमारा ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट भी क्या होगा, बराबर होगा। एक बार चेक करते हैं, चलिए अगर एक बार में एक चक्कर में आप कितने यूनिट लाओगे, तो इसका मतलब सर अगर मैं ऑर्डरिंग कॉस्ट निकालूं यहाँ पे तो ऑर्डरिंग कॉस्ट क्या निकलेगा, पूरे साल में मुझे लगेंगे 48,000 यूनिट, और मैं एक बार में लेने कितने जाऊंगा, और हर बार मैं जितनी बार जाऊंगा उसका कितना पेमेंट करके आऊंगा। ये क्या है हमारा ओ, और ये क्या है हमारा 48 एनुअल डिमांड, ये क्या है हमारा क्वांटिटी कह लो एक तरीके से, क्या कह लो आप क्वांटिटी। तो कितने रुपए आए बताना एक बार,
ट्वेंटी
नहीं
ट्वेंटी
चार सौ रुपए, चार सौ रुपए खर्च होंगे आपको सामान को लाने में। अब कैरिंग कॉस्ट भी देख लें, कैरिंग कॉस्ट कैसे निकालोगे सर, एक मतलब कितने क्वांटिटी है जो आपके क्वांटिटी है, क्यू जो क्या है क्वांटिटी, तो क्वांटिटी कितने लगेंगे सर, एक बार लाओगे तो रखने का खर्चा तो 2400 पे हिसाब लगाओगे ना, तो 2400 रुपये, और इसको एवरेज करेंगे क्योंकि बदलता रहेगा, और कैरिंग कॉस्ट 2 है, तो 2400 डिवाइडेड बाय 2, ऊपर वाला गलत लिख दिया क्या मैंने? चौबीस, ऊपर वाला भी चौबीस सौ आना चाहिए। ऊपर कितना आ रहा है? ये भी चौबीस सौ। आप देखो दोनों क्या है बराबर। जब दोनों बराबर आ रहा हो तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि ये इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी पे काम कर रहे हैं। अब थोड़ा सा मैं इसको फॉर्मूले जैसे बने हैं वो मैं कर दूं, मैंने पीछे थोड़ा स्टॉप कर दिया। ये क्या है ए, ये क्या है क्यू और ये क्या है ओ। एनुअल डिमांड, एक बार में कितनी क्वांटिटी लगेगी आपकी, ठीक है, और वो ओ हो गया। इसके बाद ये क्या है हमारा क्यू क्वांटिटी, ये तो एवरेज का दो, और ये क्या है सी। अब फॉर्मूले में हम इसको पुट करते हैं, देखो यहीं पे करता हूं मैं फॉर्मूले को पुट, और फॉर्मूला देखो बन जाएगा आपका। फॉर्मूला क्या रखूंगा, A divided by O into में, sorry A divided by Q into में O is equal to Q divided by two into में सी। मतलब इसको सॉल्व करो तो क्या आएगा, ये क्या बन जाएगा sir, two A divided by, और यहां क्या इससे अगर मल्टीप्लाई क्यू से करोगे तो क्या बनेगा, क्यू स्क्वायर सी। नहीं टू नहीं, अगर इसको आप क्यू से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या बनेगा, क्यू स्क्वायर, हाँ
यहाँ से क्यों हट जाएगा?
इधर से ना, हाँ हाँ एक मिनट, इधर से हटा जाएगा, हाँ। अब जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो Q के ऊपर से स्क्वायर हम हटा देंगे, हम इसको अगर सॉल्व करेंगे तो C यहाँ आ जाएगा, two A O divided by क्या आ जाएगा, C is equal to quantity का स्क्वायर। अब स्क्वायर को हटाओगे तो आपका वो क्वांटिटी आ जाएगा जिसको इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी कहते हैं, तो टू ए ओ और डिवाइडेड बाय सी इसका अंडर रूट आ गया। तो इसी तरीके से फॉर्मूला, फॉर्मूला एक्सप्लेन करना रेलेवेंसी नहीं है, मेन आपका फॉर्मूला ज्यादा से ज्यादा ये यूज होगा। इसका एक और नाम क्या बताया, री ऑर्डर क्वांटिटी भी इसका नाम है। इसी का क्या नाम है, री ऑर्डर क्वांटिटी। समझ में आया? तो यहाँ पे इसलिए मैंने आपका स्टॉप कर दिया थोड़ा सा कि फिर यहाँ कंफ्यूजन ना हो जाए। यहाँ पे जो है ना थोड़ा सा बस EOQ फिर रिपीट हो जाएगा, मतलब यही है आपका अल्टीमेटली निकालने का।
क्वेश्चन सॉल्व कैसे करना है?
क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए सिर्फ ये फॉर्मूला यूज करना है एंड नथिंग। हाँ, कई जगह पे किताब में आपको ए को किसी और नाम से डिनोट कर देंगे, ओ को किसी और नाम से डिनोट कर देंगे, सी को किसी और नाम से डिनोट कर देंगे। सी निकालने के लिए हमेशा याद रखना प्राइस इनटू में परसेंटेज यूज करना। कौन सा price sir? Per unit price जो भी दे रखा हो। जैसे हमारे वाले सवाल में देखोगे तो यहाँ पे क्या गिवन था, बीस रुपए का एक यूनिट है और जो कॉस्ट कहता है, कहता है भैया दस परसेंट है कैरिंग कॉस्ट, तो दस परसेंट किसका निकाले, कुछ नहीं बताएगा किसका निकाले। तो हमेशा याद रखना जो पर यूनिट कॉस्ट होगा उसका दस परसेंट, तो मैंने यहाँ पे उसी का निकाला। ठीक है, चलिए एक और सवाल देखें। चलिए क्वेश्चन में क्या कहता है, JP limited manufacturing a special product following policy EOQ economic order quantity one of its component, the component of the detail as follow. कहता है परचेज हम एक कंपोनेंट्स को करेंगे दो सौ में, ऑर्डर कॉस्ट हमारा दे रखा है सौ। अब देखो carrying annual, annual carrying cost inventory का एनुअल कैरिंग कॉस्ट इन्वेंट्री का कितना देखा दस परसेंट, तो दस परसेंट किसका सर, परचेज प्राइस, तो परचेज प्राइस यानी ये है, तो इसका मतलब देखा जाए तो ये कितना निकलेगा। और टोटल इन्वेंट्री आपको एनुअल कितना चाहिए। The company has offered discount, discount point को छोड़ देते हैं अभी, आप बताइए कंप्यूट करके दिखाइए EOQ क्या आएगा। तो सर EOQ का फॉर्मूला क्या है, EOQ हमारा क्या होता है sir, two A O divided by C का रूट। सर टू तो फॉर्मूले का पार्ट ही है, एनुअल डिमांड कितना है, ओ कितना है ऑर्डरिंग कॉस्ट सौ, कैरिंग कॉस्ट निकाल लिया आपने, इसका अंडर रूट कर दो। आपकी किताब में क्वेश्चंस गिवन है, जो नंबर यहाँ पे है वही नंबर आपकी किताब में भी है, दो सौ। कितने हो गए दो सौ। देखिए आप
फॉर्मेट याद नहीं
और अंदर है भाई।
और इंस्टाग्राम चलाना बड़ा अच्छा
भैया देखना है इंस्टाग्राम में क्या क्या स्किप करा है?
अभी स्किप कर रहे हैं।
कहाँ दिखी?
सर बुक से मैच नहीं हो रहे क्वेश्चन, मेरे पास तो शायद बुक के ही क्वेश्चंस हैं।
मैं नहीं कुछ नहीं अब मैंने
देखो 2.3 कराया तो सेम ही है। अब आंसर की बात कर रहे हो या किसका कर रहे हो, आंसर भी 200 यूनिट ही आया है। इससे पहले 2 पॉइंट मैंने 2 किया तो 2.2 भी सेम ही है और 2.2 का आंसर भी 2400 है। नई वाली किताब की बात कर रहा हूं और पुरानी किताब में आगे पीछे हो सकता है। सर पीछे से नॉइस आ रही है,
लड़ाई हो रही है।
ये तो
बताइए।
थर्ड सेमेस्टर में भी मैथ्स में भी था ये।
एफएम में भी था लास्ट चैप्टर, एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा गया था शायद। जो इससे ये सारे तो आपने कर रखे हैं, जो इसका एडवांस आएगा ना, minimum level, maximum level, average level, उसके अंदर थोड़ा सा वो भी फॉर्मूला बेस्ड ही है, बस समझने वाली बात है। फिर स्टॉक इन्वेंट्री, मतलब मैं अगर देखूँ ना पूरे बुक के अंदर, आपका कोई बोलते हैं सर अब जैसे मैं एग्जाम के टाइम पे बताता हूँ भाई ये ये चैप्टर कर लो तो अच्छे पास हो जाओगे, उसमें से एक ये चैप्टर होता है दैट इज़ अ material, हर बार कहता हूँ, और इसमें से पूरे 20 नंबर के क्वेश्चंस आएंगे आपके, तो material चैप्टर कर लो पास हो जाओगे। तो ये एक चैप्टर है उनमें से, ठीक है।
बेसिक क्वेश्चन हो गया।